नमस्कार, आज हम लोग डिस्कस करेंगे एक मिडिल ईयर क्लेफ्ट में ग्रो करने वाले आउटग्रोथ के बारे में। आज हम बात करेंगे CHOLESTEATOMA के बारे में। कोलिस, CHOLESTEATOMA है क्या, इस पर चर्चा करने से पहले हमें यह जानना होगा कि मिडिल ईयर के क्लेफ्ट में एक्चुअल में ऐसा ग्रोथ होता क्यों है। जिस ग्रोथ के बारे में हम पढ़ने वाले हैं वो ग्रोथ होता क्यों है। तो उस ग्रोथ को समझाने के लिए कई अलग-अलग थियरीज दी गई हैं। कुछ लोगों का मानना है कि, अ, मिडिल क्लियर, अ, मिडिल ईयर के क्लेफ्ट के भीतर एक निगेटिव प्रेशर डेवलप होने की वजह से ये आउटग्रोथ डेवलप होता है। कुछ लोगों का मानना है कि बार-बार इन्फेक्शन होने की वजह से ऐसा होता है। कुछ लोगों का मानना है कि आउटग्रोथ अननोन कारणों से होता है। अब सवाल ये बनता है कि ये जो आउटग्रोथ है ये किस तरीके का होता है, क्या ये ट्यूमर है? तो आप समझ लें ये ट्यूमर बिल्कुल भी नहीं है, ये ट्यूमर नहीं है, लेकिन इस आउटग्रोथ की एक स्पेशल, स्पेशल क्वालिटी ये है कि ये अपने आसपास के स्ट्रक्चर को डिस्ट्रॉय कर सकता है। इसलिए CHOLESTEATOMA के बारे में हमें पढ़ने की जरूरत है। ये जैसे जैसे ग्रो करता है, जो सेल्स ग्रो करती हैं उनके साथ एक अलग सी बात ये देखी जाती है कि ये सेल्स जो भी इसके साथ ग्रो करती हैं, उस मास, जो ग्रोइंग मास होता है उसमें जो सेल्स ग्रो करती हैं वो एंजाइमेटिक एक्टिविटी रखती हैं। तो इसलिए आसपास के हिस्से की जो सेल्स हैं वो, अ, आस, आसपास के बोनी स्ट्रक्चर को ये डिस्ट्रॉय करती हैं। इसलिए हमारे लिए कंसर्न का पॉइंट है CHOLESTEATOMA, और हम इसको डिटेल में समझने की कोशिश करेंगे। यहां पर मैं आपको बता दूं कि हम मिडिल ईयर के क्लेफ्ट को आगे चल करके डिस्कस करेंगे, लेकिन उससे पहले हम देखें टिम्पैनिक मेम्ब्रेन के ही आसपास के हिस्से को हम बाहर से जब हम देखते हैं तो यही स्ट्रक्चर हमें नजर आता है। इस स्ट्रक्चर के आधार पर हम डायरेक्शनली, अ, डायरेक्शन के हिसाब से हम ऊपर के पार्ट को सुपीरियर, नीचे के पार्ट को इंफीरियर, आगे के पार्ट को एंटीरियर और पीछे के पार्ट को पोस्टीरियर कहते हैं। यहां पर पोस्टेरो सुपीरियर पार्ट्स में खास बात यह होती कि यहां पेवमेंट एपिथेलियम पाई जाती है और इसी पोस्टेरो सुपीरियर एपिथेलियम, अ, से, अ, पोस्टेरो सुपीरियर एरिया में जो पाए जाने वाली पेवमेंट एपिथेलियम होती है, यहीं पर आउटग्रोथ सबसे ज्यादा डेवलप होता है। आपको समझना होगा ये पार्ट्स जो हम डिवाइड करते हैं वो कुछ इस तरीके से डिवाइड करते हैं। आप ये एक इमेजिनरी लाइन ले लें और इसको चार पार्ट्स में डिवाइड कर दें तो आप समझ सकते हैं यह है एंटेरो सुपीरियर, ये है एंटेरो इंफीरियर, ये है पोस्टेरो सुपीरियर और ये है पोस्टेरो इंफीरियर। तो आप देखेंगे पोस्टेरो सुपीरियर वाले पार्ट्स में ही, एटिक वाले और पोस्टेरो सुपीरियर वाले पार्ट्स में ही ये CHOLESTEATOMA सबसे ज्यादा डेवलप होता है। अब सवाल यह है ये सबसे ज्यादा यहीं क्यों डेवलप होता है? तो उसके पीछे कारण यह है कि मिडिल ईयर की कैविटी में जो लाइनिंग एपिथेलियम है, जो भी lining epithelium middle ear cavity की होती है वो एक जैसी नहीं होती है। ये एंटेरो इंफीरियर डायरेक्शन में कॉलमनर एपिथेलियम की बनी होती हैं, बीच के हिस्से में क्यूबाइडल और इधर पीछे की ओर पोस्ट्रो सुपीरियर डायरेक्शन में जाते समय ये पेवमेंट एपिथेलियम यानी लगभग स्क्वैमस एपिथेलियम के जैसी हो जाती हैं। अब हमें यहीं से CHOLESTEATOMA के लिंक को समझना होगा। यहां पर जो पोस्ट्रो सुपीरियर साइड में पेवमेंट एपिथेलियम है, अगर वही थोड़ा और मॉडिफाई हो जाए, और मॉडिफाई हो जाएगा क्या मतलब, वो थोड़ा और मॉडिफाई होकर के पोस्ट्रो सुपीरियर साइड की जो सेल्स हैं वो और मॉडिफाई होकर के अगर केराटिनाइज्ड स्क्वैमस एपिथेलियम की आउटग्रोथ बना लें तो CHOLESTEATOMA डेवलप होता है। तो मैंने आपको क्या बताया, मैंने आपको बताया कि जो मिडिल ईयर का क्लेफ्ट है उसको टिम्पैनिक मेम्ब्रेन यानी बाहर से देख रहे हैं जब हम कान को ओपन करके, तो टिम्पैनिक मेम्ब्रेन के साइड से देखें तो एंटेरो इंफीरियर साइड में, यानी आप ये कह सकते हैं एंटीरियर और इंफीरियर पार्ट में क्यूब, क्यूबाइडल कॉलमनर एपिथेलियम, बीच के पार्ट में जहां पर मैं आपको बता रहा हूं यहां पर क्यूबाइडल और एंटीरियर इंफीरियर पार्ट में कॉलमनर, और ऊपर पीछे की ओर जब हम जाते हैं तो पोस्ट्रो सुपीरियर डायरेक्शन में पेवमेंट एपिथेलियम पाई जाती है। तो इस तरीके से जो डिस्ट्रीब्यूशन एपिथेलियल सेल्स का है उसी डिस्ट्रीब्यूशन में मैंने आपको क्या बताया कि पेवमेंट एपिथेलियम ही मॉडिफाई होगी और इसमें केराटिनाइज्ड स्क्वैमस एपिथेलियम डेवलप होता है। तो यहां पर केराटिनाइज्ड स्क्वैमस एपिथेलियम जो डेवलप होती है, जो स्ट्रेटिफाइड स्क्वैमस एपिथेलियम होती है, उसके बारे में हम बात करेंगे और वही होता है आउटग्रोथ जो इस पोस्टीरियर सुपीरियर रीजन में डेवलप हो रहा है। तो यहां पर एक बार फिर से हम उन्हीं सारे स्ट्रक्चर्स को देखने की कोशिश करेंगे। यहां पर आप देखें एडिटर्स वाला जो, जो पार्ट आपको मेंशन किया गया है ये पार्ट इंफीरियर का है, आप ये देखें सॉरी पोस्टीरियर का है। यहां पर ये जो हिस्सा है ये एंटीरियर है, ये पोस्टीरियर है, ये पोस्टेरो सुपीरियर है और इसी हिस्से में पेवमेंट एपिथेलियम मॉडिफाई होकर के स्ट्रेटिफाइड स्क्वैमस एपिथेलियम की की एक मास के रूप में डेवलप होती है, जिसका अपना एक स्पेशल आउटग्रोथ होता है CHOLESTEATOMA। इसके स्ट्रक्चर में कौन-कौन सी पार्ट्स शामिल होते हैं उसको भी हम जानने का प्रयास करेंगे, अभी मैं आपको बताऊंगा। तो आप देखें यहां पर जो एडिटस के आसपास का जो हिस्सा है वहीं पर सबसे पहले डेवलप होता है CHOLESTEATOMA। डेवलप होने का कारण क्या है उसको हम बाद में डिस्कस करेंगे। उसमें बहुत सारी अलग-अलग थ्योरीज दी गई हैं। इमेज के माध्यम से मैं उन सारी बातों को आपके सामने रखने की कोशिश करूंगा, आपको समझाने का प्रयास करूंगा। आप इमेज के माध्यम से उसको देखेंगे तो ज्यादा बेहतर तरीके से समझ पाएंगे। यहां पर आप देखें स्ट्रेटिफाइड स्क्वैमस एपिथेलियम की जो लेयरिंग है उसको आप देखें, और यहां पर केराटिनाइज्ड स्क्वैमस एपिथेलियम जो स्ट्रेटिफाइड है उस एपिथेलियम के साथ साथ केराटिन का मास भी ग्रो करता है, जो मास CHOLESTEATOMA बनाता है। तो हम उसी CHOLESTEATOMA के बारे में जो डिस्कस कर रहे हैं उसमें हमारा इस टॉपिक में ऑब्जेक्टिव क्या होगा उस पर बात कर लें। तो यहां पर CHOLESTEATOMA के ओरिजिन साइट तो हम लोगों ने डिस्कस कर लिया, ओरिजिन कैसे होता है, उसको क्लासिफाई करने के तरीके, क्लासिफाई कैसे करेंगे, क्या जन्म से है, क्या पहली बार हुआ है, क्या पहले था और उसके बाद दोबारा हुआ है। तो इस तरीके से हम तीन पार्ट्स में इसको क्लासिफाई करेंगे। फिर हम, मैंने आपको बताया जो मास डेवलप होता है वो एक्सपैंड करता है और वो आसपास के बोनी टिश्यू को डिस्ट्रॉय कर सकता है। क्यों? क्योंकि उसके पास एंजाइमेटिक एक्टिविटी पाई जाती है। तो यहां पर हम एक बार देख लें आसपास के कौन से हिस्से हो सकते हैं। तो आप देखेंगे यहां पर ये पीछे के हिस्से में जा सकता है, ये यहां पर जो बोन जो कि ईयर ऑसिकल्स है उनको डिस्ट्रॉय कर सकता है। बगल से गुजर, गुजरने वाली स्ट्रक्चर है फेशियल नर्व। फेशियल नर्व को हम जानते हैं, मिडिल ईयर की एनाटॉमी में मैंने डिटेल में समझाया है, तो फेशियल नर्व भी उससे प्रभावित हो सकती है। तो आसपास के हिस्से में ये डेवलप हो सकता है, सिग्मॉइड साइनस को भी ये इन्वॉल्व कर सकता है। तो कई सारे पार्ट्स इससे इन्वॉल्व हो सकते हैं, इसलिए हमें CHOLESTEATOMA को जानने की जरूरत पड़ती है। यह है क्या? मिडिल ईयर में केराटिनाइज्ड स्क्वैमस एपिथेलियम की बनी हुई एक आउटग्रोथ है। क्या ये ग्रोथ ट्यूमरस है? CHOLESTEATOMA में ओमा लगा हुआ है तो आप समझ लें ये गलत टर्म है। ओमा का मतलब कोई कैंसर से या ट्यूमर से इसे लेना देना नहीं, ये आउटग्रोथ है, स्किन की आउटग्रोथ है जो कि रॉन्ग प्लेस पे है। रॉन्ग क्यों है? क्योंकि इसकी रॉन्ग प्लेस में इसलिए कहा जाता है क्योंकि आमतौर पर मिडिल ईयर के क्लेफ्ट में केराटिनाइज्ड स्क्वैमस एपिथेलियम नहीं पाई जाती है। इसके दो पार्ट होते हैं, मैट्रिक्स और सेंट्रल व्हाइट मास। तो हम जानने की कोशिश करेंगे मैट्रिक्स जो कि स्ट्रेटिफाइड स्क्वैमस एपिथेलियम का बना होता है, मैट्रिक्स जो कि स्ट्रेटिफाइड स्क्वैमस एपिथेलियम का बना होता है और उसी के सेंटर में केराटिन का एक मास होगा, सेंट्रल मास होगा। तो इसकी ओरिजिन की बात करें, ये कैसे डेवलप करता है, तो यहाँ पर इसकी ओरिजिन के कई अलग-अलग थियरीज दिए गए हैं। इसमें माना जाता है कि कॉन्जेनाइटल कुछ सेल्स होती हैं जो आगे चल करके इस तरीके की केराटिनाइज्ड स्क्वैमस आउटग्रोथ के लिए रिस्पॉन्सिबल होती हैं। विटमैक्स थियरी के मुताबिक, विटमैक्स थियरी के मुताबिक रिट्रैक्शन पॉकेट्स बनते हैं। रिट्रैक्शन पॉकेट्स क्यों बनेंगे इसको मैं बताऊँगा अभी, आप समझ लें। विटमैक्स थियरी के मुताबिक रिट्रैक्शन पॉकेट्स बनते हैं और वो रिस्पॉन्सिबल होते हैं CHOLESTEATOMA के डेवलप होने के लिए। तो यहाँ पर आप देखेंगे, यहाँ पर जो एडिटस का जो पार्ट होता है, यहाँ पर चूँकि पेवमेंट एपिथेलियम है तो वो अंदर के रिट्रैक्ट करती है। वो रिट्रैक्ट क्यों करती है? क्योंकि आ, अंदर नेगेटिव प्रेशर डेवलप होता है, इसलिए वो रिट्रैक्ट करती है। रिट्रैक्शन का कारण क्या होता है? एक्चुअल में अभी मैं एक दूसरे इमेज के माध्यम से आपको बताऊँगा तो ज्यादा बेहतर तरीके से समझ पाएँगे कि इन्वेजिनेशन टिम्पैनिक मेम्ब्रेन का क्यों होता है, कैसे विटमैक थियरी इस बात को एक्सप्लेन करती है। तो कई अलग-अलग थियरीज दी गई हैं, तो मैं उस बात को समझाऊँगा। आपको एक बार फिर से समझना होगा कि जो ओरिजिन है इसकी पोस्ट्रो सुपीरियर डायरेक्शन में सबसे ज्यादा होती है, सबसे most common site postero superior है। और इसको समझाने के लिए आपको मानना होगा टिम्पैनिक मेम्ब्रेन का इन्वेजिनेशन। ये टिम्पैनिक मेम्ब्रेन क्यों इन्वेजिनेट करती है, इस हिस्से की टिम्पैनिक मेम्ब्रेन क्यों इन्वेजिनेट करेगी, अंदर की ओर क्यों एक इन्वेजिनेट क्यों करती है, इस बात को हम समझने की कोशिश करेंगे। तो इसका कारण एक्चुअल में अगर यूस्टैकियन ट्यूब से लिंक करके सोचने की कोशिश करें तो हम इसे समझ पाएँगे। तो कॉन्जेनाइटल सेल क्रेस्ट विटमैक थियरी, जिसमें अभी मैं आधा अधूरा बताया हूं, आपको घबराने की जरूरत नहीं है। इसके अलावा रूडीज थियरी, रूडीज थियरी के अकॉर्डिंग बेसल सेल की हाइपरप्लेजिया हो जाए, यहाँ पर ये मानते हैं कि जो स्किन की जो स्किन की जो जर्मिनल एपिथेलियम है, जर्मिनल एपिथेलियम या बेसल जर्मिनल लेयर की बेसल जो सेल्स हैं वो आउटग्रो, वो बार बार मल्टीप्लाई होनी शुरू हो जाए, उनकी मल्टीप्लिकेशन बढ़ने लगे तो हो सकता है तेजी से मल्टीप्लिकेशन की वजह से ऐसे आउटग्रोथ डेवलप होते हों, तो ऐसा माना जाता है। तो इसमें बेसल सेल का आउटग्रोथ जर्मिनल एपिथेलियम की, ये सेट्स थियरी नहीं है, अभी मैं आपको पढ़ा रहा हूं।
आ, मैं आपको अभी बता रहा हूं रिड्यूस थियरी। तो यहां पर आपको समझना होगा, यहां पर अभी मैं आपके साथ जो डिस्कस कर रहा हूं वो रिड्यूस थियरी की बात कर रहा हूं। रिड्यूस थियरी के अकॉर्डिंग ये माना जाता है कि यहाँ की जो इन्फेक्शन की वजह से यहाँ जो स्किन की लेयर होती है उसकी जो जर्मिनल एपिथेलियम है वो तेजी से ग्रो करती है और इस तरीके से यहाँ पर ये आउट ग्रोथ बनाती है। इस आउटग्रोथ के साथ साथ क्या क्या चीजें इन्वॉल्व होंगी उसको आप ईएनटी की बुक में आपने देखा भी होगा। ये सेट्स थियरी नहीं, मैं अभी बता रहा हूं रिड्यूस थियरी। इसी तरीके से एपिथेलियम का इन्वेजिनेशन हो सकता है। ये कैसे इन्वेजिनेशन हो सकता है इसको मैं एक इमेज में बताऊंगा, अभी आपको सारी चीजें समझ में आएंगी। इसके अलावा भी एक थियरी है जिसमें हैबरमैन ने ये माना था कि हैबरमान ने माना था, रिड्यूस थियरी मैंने आपको बता दिया कि बेसल सेल की हाइपरप्लेजिया हो जाए। हैबरमान थियरी की बात मैं अब कर रहा हूं आपके सामने। हैबरमान्स थियरी के मुताबिक ये माना जाता है कि पहले से कोई टिम्पैनिक मेम्ब्रेन में अगर परफोरेशन है तो उस परफोरेशन की वजह से सेल्स उस परफोरेशन को जब बंद करने के लिए, जब ढकने का प्रयास करती हैं, उसके उसको उसकी हीलिंग के प्रयास में, परफोरेशन के हीलिंग के प्रयास में ये ओवरग्रोथ होता है और इस वजह से एपिथेलियल इन्वेजिनेशन होता है। तो हैबरमान्स थियरी के मुताबिक क्या माना जाता है उसको भी आपको जानना है। सेट्स थियरी ये कहता है कि रिस्पायरेटरी म्यूकोसा या फिर मिडिल ईयर म्यूकोसा जो है रिस्पायरेटरी म्यूकोसा के जैसे ही मेटाप्लेजिया करता है, क्योंकि मेटाप्लेजिया पॉसिबल है। जैसे आमतौर पर रिस्पायरेटरी ट्रैक की म्यूकोसा मेटाप्लेजिया करती है, वैसे ही मिडिल ईयर की म्यूकोसा में भी मेटाप्लेजिया हो सकता है। पेवमेंट एपिथेलियम बदल करके केराटिनाइज्ड स्क्वैमस एपिथेलियम में बदल सकता है अगर बार बार इन्फेक्शन होता रहे। तो ये अलग अलग थियरीज दी गई हैं, इसमें कुछ लोग मानते हैं अपने अपने हिसाब से इसका कारण। तो ओरिजिन ऑफ CHOLESTEATOMA में विटमैक्स थियरी के मुताबिक, विटमैक्स थियरी के मुताबिक टिम्पैनिक मेम्ब्रेन का इन्वेजिनेशन होता है। कहां पर? फ्रॉम एटिक या पोस्ट्रो सुपीरियर पार्ट में, और इस वजह से रिट्रैक्शन पॉकेट्स बनते हैं। ये रिट्रैक्शन पॉकेट मैं आपको दिखाऊंगा, अभी इमेज में मैं दिखाने का प्रयास करूंगा। रिड्यूस रिड्यूस थियरी के मुताबिक बेसल सेल जो कि जर्मिनल लेयर की बेसल सेल है वो बार बार ओवर ग्रोथ कर जाए तो बेसल सेल हाइपरप्लेजिया की वजह से, ये बेसल सेल की हाइपरप्लेजिया की वजह से तेजी से डिवाइड हो रहा है, तो इसलिए पेवमेंट एपिथेलियम के बजाय केराटिनाइज्ड स्क्वैमस एपिथेलियम का आउटग्रोथ नजर आ सकता है। इस काम के लिए इन्फेक्शन इस चीज़ को प्रेरित कर सकते हैं। यहाँ पर इन्फेक्शन इस काम के लिए इन्फ्लुएंस कर सकता है। जब हम बात करते हैं हैबरमान्स थियरी की, हैबरमान्स थियरी के मुताबिक ये माना जाता है कि जो पहले से परफोरेशन हो, पहले से परफोरेशन है, वो भी एनुलस का पार्ट, एनुलस का जब आप देखेंगे तो एनुलस मीन्स जो सबसे रिंग वाली जो स्ट्रक्चर वहाँ पर, वहाँ तक परफोरेशन है और इस वजह से टिम्पैनम वहाँ की डिस्ट्रॉय हो चुकी है, तो आसपास की जो सेल्स हैं वो ग्रोथ करती हैं और इस वजह से आउट ग्रोथ CHOLESTEATOMA डेवलप होता है। तो ये एक अपना मानना है हैबर्स, हैबरमैन्स थियरी का, जिसमें ये माना जाता है कि पहले से परफोरेशन है और उसकी हीलिंग की प्रक्रिया में ऐसा कुछ होता होगा हैबरमान्स थियरी के मुताबिक। सेट्स थियरी के मुताबिक रिस्पिरेटरी म्यूकोसा जैसे मेटाप्लेसिया मतलब अपने सेलुलर स्ट्रक्चर को बदल देती हैं, वैसे ही लगातार इन्फेक्शन होने की वजह से सेट्स थियरी ऐसा मानता है कि ये यहाँ पर भी पेवमेंट की बजाय स्क्वैमस केराटिनाइज्ड एपिथेलियम डेवलप हो जाती होगी। तो ये अलग-अलग थियरीज दी गई, जिसमें एक बार फिर से देखें, आप रिकॉल कर लें, कॉन्जेनाइटल सेल क्रेस्ट की theory, Wittmaack's theory, Rudie's theory, Haberman's theory, Seitz theory, अलग-अलग तरीके से इस बात को एक्सप्लेन करती हैं। क्लासिफिकेशन की बात करें तो इसके क्लासिफिकेशन में कॉन्जेनाइटल, एक्वायर्ड प्राइमरी, फिर एक्वायर्ड सेकेंडरी। तो आप देखेंगे यहाँ पर CHOLESTEATOMA के होने के कैसे ये होता है, इसको आ, इसकी क्लासिफिकेशन हम देखने की कोशिश करते हैं कि क्या ये बाय बर्थ है तो कॉन्जेनाइटल, एक्वायर्ड है, पहली बार है और इसका कोई कॉम्प्लिकेशन नहीं था तो उसको हम एक्वायर्ड प्राइमरी, फिर एक्वायर्ड सेकेंडरी। जब पहले से रिपीटेड ये डेवलप होता रहता है तो उसको हम एक्वायर्ड सेकेंडरी कहते हैं। यहाँ पर बहुत बेहतर तरीके से ये समझाने की कोशिश की गई रिट्रैक्शन पाउच कैसे डेवलप होता होगा। यहाँ पर देखें आप, रिट्रैक्शन पाउच डेवलप हो रहा और ये रिट्रैक्शन पाउच इसलिए डेवलप हो रहा है, यहाँ पर देखें, और इस वजह से ये लगातार रिट्रैक्शन पाउच जो बना है ये आउटग्रोथ करता जाए, आउटग्रोथ करता जाए और इसके भीतर जो है ये केराटिन का मास हो तो ये केराटिनाइज्ड स्क्वैमस एपिथेलियम की आउटग्रोथ होती जाएगी और ये एंजाइमेटिक एक्टिविटीज की वजह से आसपास के स्ट्रक्चर्स को डिस्ट्रॉय करना शुरू कर देगा। अब ये सवाल ये बनता है कि यहाँ पर ये रिट्रैक्शन पाउच बना कैसे, रिट्रैक्शन का पॉकेट बना कैसे, ये रिट्रैक्ट हुआ क्यों? तो आपको पता है कि यहाँ पर होता है यूस्टैकियन ट्यूब। किसी तरीके से, किसी वजह से अगर माउथ में या नोज में कोई इन्फेक्शन है तो ये यूस्टेकियन ट्यूब ब्लॉक हो सकती है। अगर ब्लॉक हो जाएगी तो आप समझ सकते हैं कि ब्लॉक हो गया, जबकि मिडिल ईयर कैविटी के प्रेशर को बैलेंस करने के लिए यूस्टेकियन ट्यूब का ओपन होना जरूरी है, लेकिन अगर ये ब्लॉक हो गया तो अंदर निगेटिव प्रेशर डेवलप हो जाएगा। यहाँ अगर निगेटिव प्रेशर डेवलप हो गया तो ये टिम्पैनिक मेम्ब्रेन की रिट्रैक्शन पाउच बन सकती है, अंदर की ओर निगेटिव प्रेशर इसलिए खींच करके अंदर की ओर जा सकता है। और इस पूरी प्रक्रिया में कुछ दिनों बाद इन्फेक्शन इन्वॉल्व होगा। इन्फेक्शन की वजह से भी आप इसको इन्वॉल्व कर सकते हैं कि यहाँ पर लगातार स्ट्रेस में होगा यहाँ का एनवायरनमेंट, और इस वजह से स्ट्रेस का एक कारण भी तो होता है ना, स्ट्रेस की वजह से सेल्स जो है तेजी से डिवाइड करती हैं और जो नॉर्मल पेवमेंट एपिथेलियम होना चाहिए था वो केराटिनाइज्ड स्क्वैमस एपिथेलियम का आउटग्रोथ बनाएगा। तो जो पैथोलॉजी का जो हम कॉन्सेप्ट जानते हैं, स्ट्रेस की वजह से सेल्स लगातार डिवाइड करना शुरू करती हैं, तो वो सारी चीजें यहाँ पर हमें समझने का एक बार मौका मिलता है। आप यहाँ पर देखें बेसल सेल हाइपरप्लेजिया, एक थियरी ये भी कहती है ना बेसल सेल हाइपरप्लेजिया की। तो बेसल सेल हाइपरप्लेजिया का मतलब ये जो रिडीज थियरी थी, रिडीज थियरी के मुताबिक यहाँ पर जो बेसल सेल होती हैं, यहाँ पर आप देखें बेसल सेल जो जर्मिनल एपिथेलियम की जो बेसल सेल हैं, ये इन्फेक्शन की वजह से बेसल सेल तेजी से ग्रो करना शुरू कर देती हैं। तो यह लोकलाइज्ड इन्फेक्शन है और उसकी वजह से बेसल सेल तेजी से ग्रोथ करना शुरू कर दे। यहां तो यह था कि यूस्टेकियन ट्यूब ब्लॉक होने की वजह से रिट्रैक्शन पाउच हुआ था, यहां पर इन्फेक्शन आसपास में बैक्टीरिया का इन्फेक्शन, इस वजह से ये जर्मिनल एपिथेलियम तेजी से ग्रो कर रहा है और ये ग्रो करते करते यहां पर देखें CHOLESTEATOMA डेवलप कर देता है। तो ये पॉइंट हो गया है हमारा बेसल सेल हाइपरप्लेजिया का, जिसको हम पढ़ते हैं रिड्यूस थियरी के माध्यम से। तीसरा पॉइंट यहां पर आता है कि परफोरेशन हो गया हो। यहां पर देखें आप, ये परफोरेशन की थियरी ये कहती है, परफोरेशन की थियरी ऐसा मानती है कि यहां पर परफोरेशन होने की वजह से, परफोरेशन होने की वजह से यहां पर होगा क्या, जब हीलिंग की प्रक्रिया जब होगा, हीलिंग की प्रोसेस स्टार्ट होगी, तो इस परफोरेशन के साइट पर आसपास के हिस्से में जो नए सिरे की से जो एपिथेलियल लाइनिंग होगी वो मॉडिफाइड हो चुकी होगी, वो पेवमेंट एपिथेलियम नहीं होगी, वो केराटिनाइज्ड स्क्वैमस एपिथेलियम होगी। तो यहाँ पर ये माना जाता है कि प्री एग्जिस्टिंग परफोरेशन पर एपिथेलियल इन्वेजिनेशन होता है। प्री एग्जिस्टिंग परफोरेशन, पहले से यहाँ पर परफोरेशन और उस पर ये इन्वेजिनेशन हो रहा है, ये बात हैबरमैन्स थियरी कहती है। तो ये बात हैबरमैन्स थियरी कहती है। और रिड्यूस थियरी के मुताबिक स्क्वैमस मेटाप्लेजिया हो जाए। तो ये लगातार अगर मान लीजिए अंदर इन्फेक्शन है मिडिल ईयर क्लेफ्ट में किसी भी वजह से, जैसा कि इंडिया जैसे कंडीशंस में जहाँ पर पुअर लिविंग स्टैंडर्ड है, तो यहाँ पर इन्फेक्शन के कॉजेज की वजह से यहाँ पर सेल्स जो है मेटाप्लाई मेटा सेल्स की मेटाप्लेजिया हो जाती है एनवायरनमेंट बदलने की वजह से। तो यहाँ पर देखिए आउट पाउचिंग शुरू हो गई और इसने पूरा का पूरा यहाँ पर इस हिस्से को इन्वॉल्व कर लिया है। तो इस तरीके से डेवलप होने का एक कारण होता है CHOLESTEATOMA को। तो हम लोगों ने काफी डिटेल में आराम आराम से इन सारे पॉइंट्स को समझने का प्रयास किया है। अलग अलग तरीके से जो इसके आउटग्रोथ होने के कारण हैं उसको भी हम लोगों ने देखने की कोशिश किया। और यहाँ पर आप देखेंगे कॉन्जेनाइटल के कारण को अब आगे हम बात करेंगे। ये सारे मिक्स्ड कॉजेस हम लोगों ने पढ़े इन जनरल, लेकिन ड्यूरेशन वाइज और उसकी पहले हुआ है या नहीं हुआ, इन सारी कहानी को ध्यान में रखते हुए जब हम इसको क्लासीफाई करने की कोशिश करते हैं तो बाय बर्थ अगर है तो कॉन्जेनाइटल है, एक्वायर्ड है तो एक्वायर्ड होने का मतलब पहले से कोई ओटाइटिस मीडिया या फिर प्री एग्जिस्टिंग कोई कंडीशन नहीं था, कोई ऐसा इन्फेक्शन नहीं था, ये पहली बार हुआ है, ये इससे पहले नहीं हुआ है तो प्राइमरी कहेंगे। बार बार होता रहा है, प्री एग्जिस्टिंग परफोरेशन रहा है और पहले से कॉम्प्लिकेशंस रहे हैं, उसके बाद लगातार ये डेवलप हो रहा है तो उसको हम सेकेंडरी एक्वायर्ड कहते हैं। तो आपको समझना होगा कॉन्जेनाइटल CHOLESTEATOMA के बारे में कि ये एम्ब्रियोनिक एपिडर्मल सेल्स, जो एम्ब्रियोनिक एपिडर्मल सेल रेस्ट जो मिडिल ईयर के क्लेफ्ट में पाई जाती हैं, वही तेजी से ग्रो करती हैं। इनके ग्रो करने का साइट कॉन्जेनाइटल जो एम्ब्रियोनिक एपिडर्मल सेल्स हैं वो मिडिल ईयर में वो हो सकती हैं, वो पेट्रस एपेक्स में भी हो सकती हैं और वो सेरिब्रम सेरेबेलर पोंटाइल एंगल पर भी हो सकती है। तो सेरेबेलो पोंटाइन एंगल पर भी ये सेल्स हो सकती हैं। मिडिल ईयर में बात करें, इस तरीके के embryonic middle ear embryonic epidermal cell rest कहाँ कहाँ हो सकती है? मिडिल ईयर में हो सकती है, पेट्रस एपेक्स में हो सकती है, तो अगर होगी तो वहां पर भी ग्रोथ कर सकती है। अगर वो सेरेबेलर पोंटाइन एंगल पर होगा तो वहां पर भी ग्रोथ कर सकता है। लेकिन हमारा टारगेट है मिडिल ईयर के कॉन्टेक्स्ट में इस बात को समझने का। तो मिडिल ईयर के हिसाब से जब देखते हैं तो आप देखेंगे कि जो एम्ब्रियोनिक एपिडर्मल सेल है ये लगातार ग्रोथ करती है, तो एक व्हाइट मास डेवलप होता है जो कि टिम्पैनिक मेम्ब्रेन के इंटैक्ट होने के बावजूद ये डेवलप हो रहा है। यानी आप देख रहे हैं यहां पर कोई भी आ, कोई भी रिट्रैक्शन पाउच नहीं बनना है, कोई भी परफोरेशन नहीं है, कोई भी मेटाप्लेसिया का कॉज नहीं है, बल्कि अपने आप ही वहां पर एम्ब्रियोनिक जो सेल्स का एम्ब्रियोनिक एपिडर्मल सेल रेस्ट जो पाई जा रही हैं वही लगातार अपने आप ग्रोथ करती जाती हैं और इसलिए यहाँ पर टिम्पैनिक मेम्ब्रेन पर कोई प्रभाव नहीं रहेगा। उसके पीछे अलग से ही ये व्हाइट मास डेवलप होगा और चूंकि डेवलप होगा तो ये जो ईयर ऑसिकल्स हैं उनको इन्वॉल्व करेगा, इसलिए यहाँ पर कंडक्टिव हियरिंग लॉस हो सकता है। इसके बारे में पता कैसे चलेगा? तो रूटीन एग्जाम या फिर मैरिंगोटोमी के दौरान ये पता चलता है। कई मामलों में होगा क्या कि चूंकि ये सेल्स तेजी से ग्रो करके मास बनाएंगे तो यहाँ पर ये टिम्पैनिक मेम्ब्रेन को रप्चर कर सकती हैं और इस वजह से ईयर डिस्चार्ज हो सकता है। प्राइमरी एक्वायर्ड CHOLESTEATOMA की बात करें तो इसमें पहले से कोई ओटाइटिस मीडिया की आ, कोई हिस्ट्री नहीं होगी, कोई पहले से परफोरेशन की हिस्ट्री नहीं होगी। यहाँ पर जो सबसे बड़ा कारण माना गया, जो कि मैंने आपको बताया था कि परसिस्टेंट नेगेटिव प्रेशर डेवलप हो जाए। कैसे? आपको मैंने बताया है कि यूस्टेकियन ट्यूब ब्लॉक अगर हो गया तो परसिस्टेंट नेगेटिव प्रेशर डेवलप होगा और वो एटिक रीजन में रिट्रैक्शन पाउच बनाएगा, जो कि जिसके साथ साथ केराटिन डेब्रीज भी वहां पर इकट्ठी होती जाएंगी। तो ये वहां पर इन्फेक्शन अगर थोड़े दिनों बाद वहां पर बढ़ेगा, क्योंकि जो यूस्टेकियन ट्यूब ब्लॉक हो चुकी है तो इसलिए इन्फेक्शन वहां पर जो डेवलप होंगे वो धीरे धीरे एक्सपेंड करते जाएंगे और ये सेल्स उन सारी चीजों को लेकर के एक मास बनाने लगेगी जो ट्यूमर मिडिल ईयर में ट्यूमर के जैसे दिखती हुई एक आउटग्रोथ डेवलप हो जाएगी। हो सकता है कि बेसल सेल का हाइपरप्लेजिया भी यहां पर पॉसिबल है। तो बेसल सेल का हाइपरप्लेजिया जो कि पार्स फ्लैसिडा के हिस्से में ये देखने को मिलता है, तो यहां पर पार्स फ्लैसिडा के हिस्से में, ये ऑटिक हिस्से में था, ये ऑटिक पार्ट में था, ये पार्स फ्लैसिडा जो टिम्पैनिक मेम्ब्रेन के पार्स फ्लैसिडा वाले पार्ट के हिस्से के बेसल लेयर में प्रोलिफरेशन हो, जिस ये प्रोलिफरेशन तेजी से हो, बेसल सेल तेजी से हाइपरप्लेजिया की वजह से इस तरीके के आउटग्रोथ को डेवलप करें और इसका कारण क्या हो? सब क्लिनिकल चाइल्डहुड इन्फेक्शन। बच्चों में बहुत बड़ा कारण होता है, बच्चे गंदगी में खेलते हैं, इंडियन कंडीशंस में खास तौर पर बहुत ज़्यादा हाइजीन की व्यवस्था नहीं, तो धूल मिट्टी में खेलते हैं, तो इस वजह से ऐसा हो सकता है। हो सकता है स्क्वैमस मेटाप्लेसिया अगर लगातार इन्फेक्शन का स्ट्रेस बना हुआ है तो मैंने आपको बताया था कि स्क्वैमस मेटाप्लेसिया हो सकता है, ये भी पॉसिबल है। सेकेंडरी एक्वायर्ड CHOLESTEATOMA की जब हम बात करते हैं तो यहां पर क्या होगा? पहले से एग्जिस्टिंग परफोरेशन होगा पार्स टेंसा के हिस्से में। तो आप देखेंगे इसको एक इमेज के माध्यम से। सेकेंडरी और सेकेंडरी और प्राइमरी को समझने से पहले एक बार फिर से हम कॉन्जेनाइटल को दिखाते। देखिए यहां पर पूरी तरीके से ये टिम्पैनिक मेम्ब्रेन कॉन्जेनाइटल CHOLESTEATOMA में इंटैक्ट है, उसके पीछे ग्रोथ हो रहा है। और ये देखिए, ये इनकस को इन्वॉल्व कर ले रहा है, ये मैलियस को इन्वॉल्व कर ले रहा है, इसलिए कंडक्टिव हियरिंग लॉस यहां पर पॉसिबल होता है। कौन सा कारण मैं आपको दिखा रहा हूं? इमेज को आपको ध्यान में रखना है, इमेजिनेशन को दिमाग में बनाना है। ये कॉन्जेनाइटल CHOLESTEATOMA है जिसमें टिम्पैनिक मेम्ब्रेन इंटैक्ट है। यहां पर प्राइमरी का मैं आपको दिखा रहा हूं, प्राइमरी एक्वायर्ड CHOLESTEATOMA कैसे होता है। ये एटिक रीजन में या पोस्ट्रो सुपीरियर रीजन में देखें, ये टिम्पैनिक मेम्ब्रेन के इन्वेजिनेशन से फिर बाद में चल करके और भी कारण हो सकते हैं जिसके कारण ये आउटग्रोथ डेवलप हो रहा है। इस चीज को आप यहां पर देख सकते हैं। सेकेंडरी के कारण को देखें, सेकेंडरी, सेकेंडरी के कारणों को जब हम देखते हैं तो यहां पर आप देखें ऑलरेडी परफोरेशन है, प्री एग्जिस्टिंग परफोरेशन है, और उसके बाद इसको हीलिंग करने के प्रयास में आप देखें यहां पर सेल्स लगातार, अ, मल्टीप्लाई कर रही हैं और कहां के हिस्से की कर रही हैं आप देखें, ये है एनुलस का हिस्सा, मैंने आपको बताया था एनुलस, ये देखें ये है एनुलस का हिस्सा। तो वो पोस्टेरो सुपीरियर पार्ट की जो, अ, जो एनुलस के हिस्से की जो एपिथेलियल सेल्स हैं वो लगातार प्रोलिफरेट कर रही हैं और इस प्रयास में एक केराटिनाइज्ड स्क्वैमस एपिथेलियम का एक मास डेवलप हो रहा है। तो ये है सेकेंडरी एक्वायर्ड CHOLESTEATOMA। यहां पर आप एक और इमेज में देख सकते हैं, ये है एटिक हिस्से में डेवलप होने वाला एटिक CHOLESTEATOMA। यहां पर देखें हेड ऑफ मैलियस है और यहां पर एक और CHOLESTEATOMA डेवलप हो रहा है पोस्टरो सुपीरियर पार्ट में। तो यही दो साइट हैं जहां पर CHOLESTEATOMA डेवलप हो सकते हैं, जहां से इनकी शुरुआत होती है। तो आप देखें आउटग्रोथ कैसे यहां से शुरू हो रही है। रियल इमेज में टिम्पैनिक मेम्ब्रेन को देखने की कोशिश की जा रही है। ये, अ, हैंडल ऑफ मैलियस है, आप यहां पर देखें ये head of malleus, handle of malleus और यहां पर देखें कोन ऑफ लाइट दिख रहा है। एक बार फिर से देखने की कोशिश करें किस तरीके से या तो रिट्रैक्शन के व-, वजह से या फिर परफोरेशन की वजह से यहां पर सेल का आउटग्रोथ, यहां पर देखिए कोई आउटग्रोथ नहीं है, धीरे धीरे आउटग्रोथ स्टार्ट होते हुए देखिए ये पूरे के पूरे CHOLESTEATOMA आउटग्रोथ यहां पर इन्वॉल्व कर लेती है इस पूरे के पूरे पार्ट्स को। इस इमेज में आप देख सकते हैं कि अगर जब ये डेवलप करता है तो ये कैसे ये आसपास के हिस्से में देखिए पोस्टेरो सुपीरियर पार्ट में डेवलप करते हुए यहां पर देखें CHOLESTEATOMA, यहां पर मैस्टॉइड बोन को देखिए यहां पर वहां तक ये डेवलप कर गया है। इतना ही नहीं, ग्रोथ और भी आसपास के हिस्से में हो सकते हैं। यहां पर फेशियल नर्व इन्वॉल्व हो सकता है, सिग्मॉइड साइनस इन्वॉल्व हो सकता है, ईयर ऑसिकल को डिस्ट्रॉय कर सकता है, यहां पर पेट्रस बोन को डिस्ट्रॉय कर सकता है। तो इसके बहुत सारे कॉम्प्लिकेशन हैं, इसलिए हमें इसके बारे में पढ़ना जरूरी है।
इस पार्ट में आप देख सकते हैं आसपास में CHOLESTEATOMA अगर डेवलप हो रहा है तो ये किन सारे, कितने सारे जगहों को डिस्ट्रॉय कर सकता है। तो देखें आप पेट्रस बोन को डिस्ट्रॉय करके ये यहाँ पर देखें टेम्पोरल लोब में ये इन्फेक्शन को पहुंचा सकता है, इसलिए बहुत कंसर्न रहने की जरूरत है। सिग्मॉइड साइनस में ये फैल सकता है। यहाँ पर देखें आप ये सेमी सर्कुलर कैनाल तक अपने इन्फेक्शन को पहुंचा सकता है। यहां पर देखें आप ये फेशियल नर्व को ये इन्वॉल्व कर सकता है। तो इसलिए अगल बगल से इमेजेस को ध्यान में रखते हुए इसके स्ट्रक्चर्स जो आसपास में है वहां तक ये अपने इन्फेक्शन को फैलाता है, इसलिए हमें इस पर ध्यान रखने की जरूरत है। मैं वापस चलता हूं secondary causes of secondary acquired CHOLESTEATOMA के बारे में एक बार फिर से बात करेंगे। यहां पर मैंने आपको बताया था कि पार्स टेंसा के हिस्से में अगर परफोरेशन है तो secondary causes secondary acquired CHOLESTEATOMA का इन्वॉल्वमेंट देखा जाता है। तो पार्स टेंसा यहां पर होता है, पार्स फ्लैसिडा यहां पर होगा क्योंकि यहां पर मैलियस की वजह से थोड़ा सा फ्लैसिड फ्लैसिड ये जोन होता है, इसलिए आपको यहां पर देखना होगा। ये पार्स टेंसा का पार्ट ये है। एक बार फिर से देख लें, इस इमेज को समझना बहुत जरूरी है। यहां पर देखिए पार्स टेंसा, ये है पार्स फ्लैसिडा, थोड़ा सा फ्लैसिड एरिया होता है, ये पोस्टीरियर फोल्ड है, आप समझ सकते हैं, ये एंटीरियर फोल्ड है टिम्पैनिक मेम्ब्रेन का। यहां पर अम्बो ये पार्ट होता है, ये कोन ऑफ लाइट देखी जाती है। कोन ऑफ लाइट अगर इंटैक्ट है तो यानी टिम्पैनिक टिम्पैनिक मेम्ब्रेन इंटैक्ट है, यानी कोन ऑफ लाइट दिखेगी। परफोरेशन है तो ये नहीं दिखेगा। यहां पर आप देख सकते हैं मैनुब्रियम ऑफ उस मैलियस को, जिसे हम हैंडल ऑफ मैलियस का पार्ट भी यहां पर हम इसे कह सकते हैं। ये है एनुलस का पार्ट। तो ये देखिए एनुलस मीन्स होता है रिंग। तो मैंने आपको बताया है कि ये पोस्ट्रो सुपीरियर वाले पार्ट्स का जो एनुलस का एरिया है परफोरेशन के बाद जब ये प्रोलिफरेट करता है तो सेकेंडरी एक्वायर्ड CHOLESTEATOMA में यहीं से डेवलपमेंट शुरू होता है, इसी एनुलस के पार्ट से। तो एक बार फिर से रिवाइज कर लें कि यहां पर प्री एग्जिस्टिंग परफोरेशन है पार्स टेंसा में और यहां पर पोस्ट्रो सुपीरियर मार्जिनल परफोरेशन है। यहां पर आप देखेंगे कि स्क्वैमस एपिथेलियम का माइग्रेशन होता है। कहां से? केराटिनाइजिंग स्क्वैमस एपिथेलियम, जो यहां पर keratinizing squamous epithelium of external auditory canal या outer surface of tympanic membrane, वो माइग्रेट करती हैं इसी परफोरेशन के द्वारा मिडिल ईयर में। तो आप क्या समझ सकते हैं, यहां पर केराटिनाइजिंग स्क्वैमस एपिथेलियम बाहर थी जो कि एक्सटर्नल ऑडिटरी कैनाल की जो केराटिनाइज्ड स्क्वैमस एपिथेलियम है, वो अंदर की ओर माइग्रेट कर गई परफोरेशन के द्वारा मिडिल ईयर में, ऐसा माना जाता है। कुछ लोगों का यह मानना है कि लगातार इन्फेक्शन होने की वजह से, परफोरेटेड इन्फेक्शन की वजह से मिडिल ईयर में प्री एग्जिस्टिंग परफोरेशन है और वहां पर रिपीटेड इन्फेक्शन का स्ट्रेस होने की वजह से लगातार स्ट्रेस पड़ा और इस वजह से जो पेवमेंट एपिथेलियम थी वो केराटिनाइज्ड स्क्वैमस एपिथेलियम में बदल गई। अब हम आगे यहाँ पर बात करेंगे एक्सपेंशन ऑफ CHOLESTEATOMA और डिस्ट्रक्शन ऑफ बोन के बारे में। इसको क्यों पढ़ना जरूरी है? इसको इसलिए पढ़ना जरूरी है क्योंकि आपको पता है जो टिश्यू ग्रो कर रहा है वो एंजाइमेटिक एक्टिविटी रखता है और इस वजह से ये आसपास के बोन को डिस्ट्रॉय कर सकता है, ईयर ऑसिकल्स को डिस्ट्रॉय कर सकता है। मैंने आपको बताया बोन कौन कौन से डिस्ट्रॉय हो सकते हैं, उन सारी चीजों के बारे में मैंने डिस्कस किया। एटिक CHOLESTEATOMA जो कि एक्सटेंड करता बैकवर्ड, पीछे की ओर जाता है, मैंने आपको बताया एटिक वाले हिस्से में, तो एडिटर्स, एंट्रम, मैस्ट्रॉयड पीछे की ओर जो गया था आपको याद होगा, मैस्ट्रॉयड जो एयर सेल्स के पार्ट्स तक एक्सटेंड कर गया था और ये नीचे की ओर मेसोटेम्पैनम में मीडियली और ये ओवरऑल मैलियस और इनकस तक के हिस्से को ये सराउंड कर सकता है। इस चीज़ को मैंने आपको पहले ही इमेज में बता दिया है। और भी अगर दूर तक गया तो ये फेशियल नर्व और उसके आसपास के पार्ट्स तक को ये इन्वॉल्व कर सकते हैं। तो इस आधार पर हम लोगों ने एक बेसिक नॉलेज बनाने का प्रयास किया, हम लोगों ने जानने की कोशिश किया CHOLESTEATOMA होता क्या है।